Hello friends, I am Santosh, welcome to IAS Sutra. दोस्तों I hope you are all doing very well. आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो मोटिवेशनल कोट इसमें बोला गया है, ज़्यादातर लोग उतने ही खुश रहते हैं जितना वो अपने दिमाग में तय कर लेते हैं। मतलब आप जो सोचेंगे वही आपके साथ होगा। अगर आपने सोच लिया कि आज मैं देर से उठा हूँ, मैं पढ़ाई नहीं कर पाऊँगा, मेरा पूरा दिन बेकार जाएगा, तो आपका पूरा दिन बेकार ही जाना है। वहीं अगर आप किसी दिन आप लेट उठे, आप टाइम से नहीं उठ पाए, आपका अलार्म बजा और आप बंद करके सो गए, तो आप कोई बात नहीं, अगर थोड़ा सा लेट उठ गए तो ऐसा नहीं है कि आप देर से उठे, तो आप तब भी अपने आप को समझाइए कि कोई बात नहीं, आज देर से उठा हूँ, लेकिन अब जो भी टाइम 10-11 बजे तक मेरे को रात के पास है, रात का है, वो उतने टाइम को मैं ऑप्टिममली यूज़ करूँगा और अच्छे से पढ़ाई करूँगा और कल से पूरी कोशिश रहेगी कि कल जल्दी उठूँगा ही उठूँगा। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, आपको अगर सुबह जल्दी उठना है तो अलार्म सेट करें, और अलार्म सेट करने के बाद दो तरीके की चीज़ें होती हैं। सबसे पहला, एक तो आप अलार्म बजते ही उसे स्नूज़ कर दें या फिर बंद कर दें, और बंद करके सोचें यार 10 मिनट सो लेता हूँ फिर मैं फिर उठूँगा, तो वो सबसे बेकार चीज़ होती है। आपको अगर सुबह उठना है, आप रात में सोच के सोइए कि यार मैं रात में सोच के सोइए कि मैं सुबह जैसे ही अलार्म बजेगा मैं तुरंत ही अलार्म बंद करके बिस्तर छोड़ दूंगा। तो ये आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। नहीं ऐसा कर पा रहे हैं तो मैं आपको एक स्मार्ट टिप देता हूँ, आप फ़ोन अपना दूर रख के सोइए, कहीं ऐसी जगह जहाँ से आपको उठ के अपने अलार्म को बंद करना पड़े, तो वो सबसे बेस्ट होता है। आप उठिए, अपना अलार्म बंद करिए और फिर अपने काम में लग जाइए। तो ये सारी बात है आपके दिमाग की। आप अगर सोच लिए कि मुझे दुनिया का टॉप का एक, एक बढ़िया एक ब्यूरोक्रेट बनना है या कोई बढ़िया स्पोर्ट्समैन बनना है, जो भी आपकी लाइफ में एम है, सक्सेस आप जो अचीव करना चाहते हैं वो आप सोच के चलिए, और उसके लिए जो भी कुछ आपको करना पड़े आप वो करने की बिल्कुल अपनी पूरी ताकत, पूरी शिद्दत से लग जाइए, और आपको कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती आपका, आपको गोल अचीव करने से। तो दोस्तों ये था आज का मोटिवेशनल कोट। दे देता हूँ आपको आज का कोरोना अपडेट। अगर आप इंडिया में देखेंगे तो लगभग sixty lakh forty one thousand six hundred thirty eight corona positive patients अब तक निकल के आ चुके हैं। इसमें से अगर आप रिकवर्ड केसेस देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रिकवरी का आंकड़ा हमारे देश में है। Forty nine lakh eighty one thousand ninety nine जो लोग हैं पूरी तरीके रिकवर हो गए, और ninety four lakh ninety four thousand nine hundred and seventy one लोगों ने अपनी कोरोना वायरस की वजह से जान गंवा दी है। तो इसके बारे में आइडिया आप रखिएगा। आज बात करूंगा, आपको बताऊंगा क्या है बेसिकली जो अभी फार्म बिल आया हुआ है। हालांकि मैं पहले भी इससे रिलेटेड एडिटोरियल एक डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन आज और ज़्यादा प्रिसाइजली आपको बताऊंगा कि क्या कुछ असली जो असली एंगल्स हैं वो सब बारे में बताऊंगा। देख रहे होंगे आप न्यूज़पेपर में, टीवी में बहुत ह्यूज प्रोटेस्ट हो रहा है। फार्मर्स के द्वारा ह्यूज प्रोटेस्ट किया जा रहा है कि उनका जो इशू है वो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में उनके जो MSP है उससे काफ़ी ज़्यादा सरकार कॉम्प्रोमाइज़ कर रही है। तो उसी सबसे रिलेटेड सारी चीज़ें मैं एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स की बताऊंगा आपको। जीएस टू का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए बन जाता है, क्योंकि सरकार ने वादा कर रखा है किसानों की आय जो है, किसानों की जो इनकम है उसे दोगुनी करनी है, मतलब टू एक्स करनी है। तो उसके लिए सरकार काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पे बदलाव कर रही है, अमूल चूल बदलाव कर रही है। लेकिन सरकार कहीं ना कहीं किसानों के साथ एक प्रॉपर एक संवाद नहीं कर पा रही है, प्रॉपर उनको बता नहीं पा रही है कि वो ये करना एग्जैक्टली क्या चाहती है। क्या वो MSP आगे भी कंटिन्यू रखेगी, क्या इसके लिए प्रॉपर एक स्टैट्यूटरी बैकिंग है या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी जो नया बिल पास किया गया है फार्मर ट्रेड बिल, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ उठ गए, क्योंकि जो MSP है, जो फार्मर्स जिस पे न्यूनतम समर्थन मूल्य मूल्य जो आप बोलते हैं, उसके हिसाब से क्या सरकार आने वाले टाइम में भी इसी मूल्य पे MSP पे ही किसानों से खरीद करती रहेगी या नहीं खरीद करती रहेगी, यही सबसे रिलेटेड मैं आपको समझाऊंगा क्या कुछ और सरकार करने वाली है। सबसे पहले अगर आप देखेंगे कि सबसे पहले क्या हमारे जो देश में MSP के लिए क्या कानून है, minimum support price, that is what you call न्यूनतम समर्थन मूल्य। अभी अगर गेहूं का मैं आपको बताऊं, अभी उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये अभी प्राइस सेट किया गया है न्यूनतम समर्थन मूल्य हमारे देश में, अभी पचास रुपये बढ़ा दिया गया है। फार्मर प्रोड्यूस जो trade and commerce promotion and facilitation जो बिल आया है, जिसको अभी सरकार ने राज्यसभा से भी पास करा लिया, प्रेसिडेंट के इसमें साइन होंगे, फिर गजट इशू होगा, फिर उसके बाद ये हमारे देश में एक नया कानून बन जाएगा। लेकिन सरकार का जो ये कानून है, इसमें कोई भी MSP के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसके लिए स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं है। मतलब स्टैट्यूटरी मतलब कोई भी कानून में ये चीज़ नहीं लिखी गई है कि हाँ आपको हम लोग MSP ख़त्म नहीं करेंगे। और यही सबसे बड़ा कॉज ऑफ कंसर्न है कि किसानों को लगता है कि आने वाले टाइम में सरकार हमसे सरकारी खरीद नहीं करेगी, अपने मनमाने मूल्य पे हमसे गेहूं की, चावल की जो भी खरीद है वो करेगी, और इससे किसानों का बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो यही सारी चीज़ें हैं। बिल में कोई भी जो MSP की जो अथॉरिटी की ये कंफर्मेशन नहीं दिया गया है, इसकी वजह से किसान काफ़ी परेशान है। जो फार्मर्स हैं, ट्रेडर्स हैं, उनकी जो फ्रीडम ऑफ चॉइस है कि वो अपने हिसाब से जो अभी गेहूँ बेच सकते थे, और जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है जो एपीएमसी मंडीज़ में ख़रीदा जाता था, वो कहीं ना कहीं एपीएमसी मंडीज़ आने वाले टाइम में ख़त्म हो सकती हैं। जो राज्य सरकारें हैं उनका काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि एपीएमसी मंडीज़ की वजह से एपीएमसी मंडीज़ में जो एग्रीकल्चर जो प्राइस मंडी है, जो इसमें बेसिकली जो किसान अपना गेहूं बेचने आते थे, चावल बेचने आते थे, यहाँ से एक रेवेन्यू जनरेट होता था सरकारों के लिए, राज्य सरकारों के लिए। चूँकि अब राज्य सरकारों के पास पैसा ज़्यादा जीएसटी के, जैसा कि हमारे जब केंद्र सरकार ने जीएसटी का कानून लागू किया उसके बाद से जो राज्य सरकारों की हालत है, उनके पास रेवेन्यू का जो माध्यम था वो नहीं आ पा रहा है। इस वजह से सरकारें काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और इसी वजह से किसान भी बहुत परेशान हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं कहीं ना कहीं एड्रेस करने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट ने डिक्लेयर करा है कि वो MSP के जो क्रॉप्स हैं उसको लागू करके रखेगी, लेकिन अभी तक इसके लिए कोई भी लॉ नहीं ऐसा बनाया गया है कि हाँ ये सरकार की जो बोल रही है इस पर बिल्कुल एक मोहर, जिसे बोलते हैं ना स्टाम्प की मोहर लगा दी, वो ऐसा नहीं है। तो आने वाले टाइम में क्या गारंटी है कि सरकार आने वाले टाइम में MSP को ख़त्म कर दे, जो कॉरपोरेट्स बोले सिर्फ उन्हीं के हिसाब से काम करे। तो यहाँ पे आप देखिए कि सबसे पहले ये देखिए कि MSP फिक्स कौन करता है। अभी सेंटर के पास पावर है कि वो MSP को फिक्स करती है। तो 23 जो फार्म कमोडिटीज़ है, फार्म जो के, जो 23 तरीके की फसल है बेसिकली, वो उसकी जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो सरकार, केंद्र सरकार के द्वारा निर्धारित किया जाता है। इसमें सात दालों, दाल हैं, सात सीरियल्स हैं सॉरी, जिसमें गेहूं, चावल, बर, उसके बाद ज्वार, ये सब जो चीज़ें हैं। उसके बाद पांच पल्सेज हैं, मतलब पांच दालें हैं, सात ऑयल सीड्स हैं, जैसे कि आपका हो गया मस्टर्ड हो गया जिसे आप सरसों बोलते हैं, और छः तरीके के और ऑयल सीड्स हो गए, ग्राउंडनट वगैरह। फोर कमर्शियल क्रॉप्स इसमें हैं, कॉटन वगैरह। इनको, इनके लिए जो MSP सेट की जाती है based on commission for agriculture cost and prices की रिकमेंडेशन पे सेट करी जाती है। तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ से बन जाता है कि MSP को सेट करने के लिए कौन बेसिकली रिकमेंडेशन देता है। तो आप याद रखिएगा commission for agriculture cost and prices CACP recommend करती है, तब MSP का निर्धारण किया जाता है। CACP जो है ये बेसिकली अटैच है ministry of agriculture farmers welfare government of India से। याद रखिएगा मिनिस्ट्री काफ़ी बार इंपॉर्टेंट होती हैं और पूछ ली जाती हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि CACP किस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, तो आपके लिए क्वेश्चन बन गया ministry of agriculture farmers welfare. उसके बाद अब बात की जा रही है it can recommend, जो CACP है ये MSP को रेकमेंड कर सकती है, लेकिन जो फाइनल डिसीजन होता है वो जो होता है वो सरकार के हाथ में ही होता है। सरकार से रेकमेंड कर सकती है CACP कि भाई आप सौ रुपये न्यूनतम समर्थन मूल्य गेहूं पे बढ़ा दीजिए, लेकिन ये सरकार पे डिपेंड करता है कि वो सौ रुपये बढ़ाती है या पचहत्तर रुपये बढ़ाती है या पचास रुपये बढ़ाती है। तो ये बेसिक चीज़ है, आपको समझनी चाहिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे जो क्यों, आखिर क्यों विच की जो MSP है उसके लिए जो स्टैट्यूटरी बैकिंग क्यों होनी चाहिए और किन क्रॉप्स पे इसके लिए स्टैट्यूटरी मतलब संविधान सम्मत कानून है इसके लिए कि MSP की बैकिंग होगी।
अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी क्रॉप है, एक ऐसी फसल है जिसपे MSP पेमेंट का जो स्टैट्यूटरी जो एक बैकिंग है वो है शुगर केन। मतलब अगर आपसे कोई पूछ ले कि MSP की स्टैट्यूटरी बैकिंग सिर्फ मतलब एक ही क्रॉप पे है, वो कौन सी, वो है शुगर केन। गेहूं, चावल, दालें, ऑयल सीड्स, इन सब चीज़ों के लिए कोई भी स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं है। और हमारे देश में शुगर केन के अलावा बहुत सारी और दूसरी फसलें तैयार करी जाती हैं जिनके लिए किसान दिन रात एक करके वो फसल पैदा करता है, अपने अपने खेत को एक बच्चे की तरह पाल के अपनी फसल को पैदा करता है, और अगर उसको उसकी मेहनत का पैसा नहीं मिलेगा तो वो परेशान होना लाजमी है। और वो इसीलिए आप देख रहे हैं प्रोटेस्ट करने पे लिए भी उतर आया है। Basically this is due to the pricing being governed by sugar cane control and order issued by under essential commodities act. इसी वजह से जो एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट 1966, इसी के अंडर में शुगर केन का जो प्राइस है MSP सेट किया जाता है। फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइसेस जिसे बोलते हैं, इसी के हिसाब से फिक्स किया जाता है शुगर केन का प्राइस हर साल। रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है एफआरपी पेमेंट की जो फार्मर्स के लिए वो चौदह दिन के अंदर जो किसानों का पेमेंट है वो किया जाता है प्राइस, और इसमें जो किसान है वो शुगर मिल्स तक अपना शुगर केन पहुंचाते हैं। ये एक बात हो गई। उसके बाद अब बात कर लेते हैं कि वाई आर फार्मर्स, सबसे ज़्यादा किसान जो है हमारे देश के वो परेशान क्यों हैं, क्यों सड़कों पे उतरे हैं, क्यों परेशान हैं, क्यों इतना धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। अभी आपने देखा कि एपीएमसी मंडीज़ के बेसिकली जो ख़त्म करने की, ख़त्म नहीं करी जा रही है अभी, लेकिन आने वाले टाइम में जो मेरा अंदाज़ा है कि एपीएमसी मंडीज़ को ख़त्म किया जा सकता है, क्योंकि सेंटर और जो स्टेट गवर्नमेंट्स है उनके बीच में ठनाठनी रहती है। आपने देखा होगा, आप जानते होंगे बिहार में पहले से ही एपीएमसी मंडीज़ का जो प्रावधान है वो ख़त्म कर दिया गया है। एपीएमसी मंडीज़ जो है अभी तक एक तरीके से उनकी मोनोपोली थी। मोनोपोली ये थी कि वो वहाँ पे सारे किसान आते थे, अपना अपनी फसल बेचते थे होलसेल जो प्राइस पे। उसके बाद एपीएमसी मंडी से उस फसल को जो वहाँ के जो बिचौलिए होते थे वो अपने हिसाब से आगे पैसा बढ़ा के उसका दाम जो है लेते थे। लेकिन अब इसका मतलब ये है कि means of government procurements that are now taking place at mandis becomes doubtful as APMC mandis will become unviable once trader move outside. अभी जो इस बिल में बोला गया है कि अब अभी तक जो किसान एपीएमसी मंडीज में ही जो अपना अपनी फसल बेच सकते थे, अब ऐसा ज़रूरी नहीं है। अब ट्रेडिंग एरिया एक बना दिया गया है। ट्रेडिंग एरिया मतलब ये आप मंडी के बाहर भी अपने जो फसल है उसे बेच सकते हैं और उसका उन्हें बेहतर प्राइस भी मिल सकता है। लेकिन इशू इसमें सबसे बड़ा ये है किसानों को कि जैसे बड़े-बड़े जो किसान देखने को मिलते हैं पंजाब में, हरियाणा में, मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पे अभी बोला जा रहा है कि जो वेल इस्टेब्लिश सिस्टम है गवर्नमेंट MSP परचेजेस का, उसमें आने वाले टाइम में अगर सरकार MSP ख़त्म कर देगी तो उनका क्या होगा। फिर तो उनके लिए एक बाध्यता हो जाएगी कि कोई भी कॉरपोरेट आएगा, कोई भी बड़ी कंपनी वाला आएगा, जिसे मान लीजिए कोई किसी को ब्रेड बनानी है, ब्रेड बनाने के लिए आटा चाहिए तो वो उसे गेहूँ खरीदना है। अब मान लीजिए एपीएमसी मंडीज़ ख़त्म हो गई तो वो अपने हिसाब से उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये MSP है, MSP भी ख़त्म हो गई तो वो कहेगा भैया पंद्रह सौ रुपये कुंटल हम लेंगे, अगर आपको लेना, आपको देना हो तो दो, नहीं तो हम दूसरे से लेंगे। तो किसान के पास तो कोई और ऑप्शन भी नहीं रह जाएगा। यही सारी चीज़ें जिस वजह से किसान सबसे ज़्यादा परेशान है। इसमें अगर आप देखें, for this farmers freedom to sell to anyone anywhere and any time has little value compare to the comfort of assured procurement at MSP। मतलब किसान के पास जो एक, एक छूट दी जा रही है किसान को कि वो किसी भी ओपन ट्रेड एरिया में, एपीएमसी मंडीज़ में, या फिर कहीं पे भी जो अपनी फसल बेचने, मान लीजिए सरकार ने MSP सेट कर दी उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये, अब कहीं पे भी वो अपना बेचेगा तो मिनिमम इतना तो मिलेगा ही, उसके ऊपर मिल जाए तो वो किसान का भला। लेकिन अब MSP अगर ख़त्म कर दिया गया तो फिर जब सरकारी दाम ही नहीं रहेगा तो फिर जिस भी मूल्य सेट कर दिया जाएगा, जिस भी पैसा मांगा जाएगा, जितना भी, उन्हें उतने पे ही बेचना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा इससे किसानों को नुकसान होता हुआ नज़र आएगा। आप देखेंगे अब गवर्नमेंट क्या करे ऐसा, how did government assure farmers, government ने फार्मर्स के लिए क्या बोला है, गवर्नमेंट ने अश्योर किया है कि MSP सिस्टम जो है वो रहेगा और सरकार जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे ही उनकी फसल खरीदेगी। लेकिन इसकी कोई भी स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं है, कोई भी संविधान सम्मत कानून नहीं है, कहीं पे भी पूरे बिल में नहीं लिखा गया है कि भाई आपको MSP के हिसाब से ही हम ये आपसे गेहूं, चावल या जो भी चीज़ें हैं वो खरीदेंगे। इसलिए प्रोक्योरमेंट जो गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा डायरेक्टली की जाएगी, वो फार्मर्स के से मंडीज़ के थ्रू करी जाएगी और ओपन ट्रेड एरिया के थ्रू करी जाएगी। तो ये दोस्तों असली जो चीज़ है इसमें सरकार की, इसमें ये समझने की चीज़ यही है कि जो किसान है उनको सबसे बड़ा उनका इशू यही है कि MSP मिलेगा या नहीं मिलेगा आने वाले टाइम में। जैसे जीएसटी के साथ हुआ, सरकार ने बोला था जीएसटी से बहुत सारे जो बेसिकली बहुत सारे टैक्सेस जो अलग-अलग देने पड़ते हैं, अब एक जगह दे के जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के पास में जो रेवेन्यू आता है उसका बिल्कुल प्रॉपर डिवीजन हो जाएगा। लेकिन अब देखने में क्या मिल रहा है, जो केंद्र सरकार के पास आता है वो सारा पैसा टाइम से पहुंच जाता है, लेकिन जो केंद्र सरकार से राज्य सरकार के पास पैसा आना है उसमें कई बार ये देरी देखने को मिलती है, जिससे कि राज्य सरकारें काफ़ी ज़्यादा व्यथित परेशान हो जाती हैं कई बार।
कोरोना का टाइम रहा, कोरोना के टाइम में सरकारों के पास रेवेन्यू का कोई भी माध्यम नहीं था, न शराब बिक रही थी, न कोई भी और दूसरे चीज़ें बिक रही थी, जिससे कि पेट्रोल वगैरह भी नहीं इतना ज़्यादा सेल हो रहा था, जिस वजह से किसानों को सॉरी जो बेसिकली जो स्टेट गवर्नमेंट्स है उनका रेवेन्यू जो है बिल्कुल ज़ीरो पे पहुंच गया था। और इस पर भी जब केंद्र सरकार से बोला गया कि भाई हमको पैसा दीजिए टाइम पे, तो जो कि जीएसटी काउंसिल में लिखा भी गया है कि आपको टाइम पे पैसा देना पड़ेगा, लेकिन उसके बावजूद केंद्र सरकार ने ये दलील दी कि हमारे पास पैसा नहीं है, अगर आपको पैसा चाहिए तो आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से लोन में ले लीजिए, या फिर दूसरे हम आपको एक तरीके का एक दूसरा ऑल्टरनेट दे सकते हैं जिसमें हम लोग एक अश्योरिटी ले लेंगे और आपको ये लोन दिलाएंगे, लोन के माध्यम से पैसा मिलेगा। तो आप सोचिए जो राज्य सरकारें काफ़ी ज़्यादा एक सेंटर स्टेट जो एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म देखने को मिलता है, वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म ख़त्म होता हुआ आया, जिस वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी में राज्य सरकारें रही हैं। तो ये आने वाले टाइम में देखने वाली बात होगी कि सरकार MSP को स्टैट्यूटरी बैकिंग देती है या नहीं। और सबसे जो दूसरी बड़ी बात मैं आपको बताना भूल गया, एपीएमसी मंडीज़ और जो ट्रेड एरिया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया है, इसकी भी गारंटी होनी चाहिए कि एपीएमसी मंडीज़ को ख़त्म नहीं किया जाएगा। क्योंकि एपीएमसी मंडीज़ अगर ख़त्म हो गई, अगर मैं आसान भाषा में आपको फॉर एग्जांपल समझाऊं, जैसे कि अगर आप देखेंगे हमें जो इंटरनेट प्रोवाइड कराने वाली कंपनियां हैं, एक है जियो, एक है एयरटेल, एक है वोडाफोन आइडिया। अगर आप सोचिए कि एयरटेल और वोडाफोन इनके ऊपर इतना ज़्यादा सरकार बर्डन डाल दे कि ये इन्हें अपना अपनी कंपनी को दिवालिया घोषित करना पड़ जाए, बंद करना पड़ जाए, जो अभी एक मार्केट में कंपटीशन है अभी वो कंपटीशन आपको देखेंगे, आप देखेंगे ख़त्म हो जाएगा। मान लीजिए ये अभी सब मिलके चार सौ निन्यानवे, पाँच सौ निन्यानवे का जो अभी तक एक तरीके का टैरिफ देते थे अस्सी दिन चौरासी दिन का, और वो आने वाले टाइम में अगर आप देखेंगे तो जियो की जब एयरटेल और वोडाफोन अगर ख़त्म हो जाए तो जियो की मोनोपोली हो जाएगी। अब जियो जिस भी भाव में, जिस भी पैसे जितना चाहेगा उतने पैसे में अपना जो टैरिफ है वो बेचेगा, और उससे क्या होगा, जो कस्टमर्स हैं उनके उनको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। मान लीजिए ये चार सौ पंचानवे अभी ले रहे हैं, बाद में बोले कि हम भाई पंद्रह सौ रुपये लेंगे, आपको लेना हो लो। अगर आप सोचिए कि अभी तक क्या है कि आपके पास ऑप्शन थे कि आप एयरटेल के पास चले जाइए, ज़्यादा पैसा ले रहे हैं, वोडाफोन के पास चले जाइए, लेकिन जब एयरटेल और वोडाफोन रहेंगे ही नहीं तो आपको मजबूरी में जियो से ही अपनी ये सर्विसेज लेनी पड़ेंगी, जिसके लिए आपको उनके हिसाब से मोनोपोली सेट करके वो उनकी मोनोपोली को आपको स्वीकार करना पड़ेगा और आपको उनको वही पैसा देना पड़ेगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये देखने की वाली बात होगी कि आने वाले समय में सरकार क्या कुछ प्रावधान करती है किसानों के फ़ायदे के लिए। तो दोस्तों ये था आज का टोटल लेक्चर, I hope आपको पसंद आया होगा। दोस्तों थोड़ा सा लेट कर रहा हूँ ये लेक्चर इस समय क्योंकि मेरा भी एग्ज़ाम है, रोज़ मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि मुझे भी लगता है कि it is my responsibility to bring lectures for you, लेकिन नहीं ला पा रहा हूँ, उसके लिए सॉरी।
चार तारीख के एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके बाद मैं आपके लिए प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर लेके आऊँगा। तो दोस्तों टोटल लेक्चर आज का यहीं ख़त्म करता हूँ। I hope you like this. अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks a lot for watching once again. अगर आपको मेरे टेलीग्राम से पूरी जो स्लाइड्स हैं फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए तो मैं सारी जो स्लाइड्स हैं वो वो सारी टेलीग्राम में अपने चैनल IAS सूत्रा में पोस्ट कर दूंगा, आप वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का टोटल। जय हिंद।